आज हम बनाएंगे Aloo tikki, बहुत ही टेस्टी, चटपटा, crispy. तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा और चैनल में पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सब्सक्राइब के साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा, आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे और आप लोग वीडियो देख पाएंगे। तो यहाँ का आप साउंड थोड़ा सा सुन सकते हैं, Aloo tikki कितना crispy बना हुआ है। तो चलिए वीडियो को देख लेते हैं कैसे बनाना है Aloo tikki. एक ठो tikki को हम आपको तोड़ करके भी दिखा रहे हैं, यहाँ पे देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बन करके तैयार हुआ है। तो Aloo tikki बनाने के लिए हम यहाँ पे दो बॉयल्ड आलू लिए हैं। आलू उबालने के बाद में अच्छे से ठंडा होने दीजिएगा, फिर आप इस रेसिपी को बनाइएगा। तो यहाँ पे हम दो चम्मच के करीब शिमला मिर्च कद्दूकस करके डाल दिए हैं, दो चम्मच के करीब पत्ता गोभी कद्दूकस करके डाल दिए हैं। और पत्ता गोभी में पानी बहुत सारा रिलीज होता है, मॉइस्चर, तो उसे हम थोड़ा सा निचोड़ दिए हैं अच्छे से, ताकि पानी जो है आलू में जब नमक डाले तो ज़्यादा ना निकले। तो इसमें हम एक छोटा साइज का महीन कटा हुआ प्याज डाल दिए हैं, दो से तीन हरी मिर्च डाल देते हैं, थोड़ा सा अदरक और थोड़ा सा लहसुन कद्दूकस करके डाल देते हैं और धनिया का पत्ता डाले हैं दो चम्मच के करीब। और यहाँ पे हम डाल रहे हैं पचास ग्राम के करीब पनीर। तो पनीर को हम कद्दूकस कर लिए हैं। अब इसमें डाल देते हैं एक छोटी चम्मच के करीब रेड चिली फ्लेक्स, टेस्ट इससे बहुत ही अच्छा आता है। अब हम डाल देंगे आधी छोटी चम्मच काली मिर्च पाउडर, एक छोटी चम्मच गरम मसाला और एक छोटी चम्मच भुना हुआ जीरा का पाउडर। और इन सभी को अच्छे से मिला लेते हैं। तो हम अभी नमक इसमें ऐड नहीं किए हैं, नहीं तो नमक अभी डाल देंगे तो ये जो सब्ज़ी सब है पानी बहुत सारा छोड़ देंगे, गीला हो जाएगा ज़्यादा, हाथ में चिपकने लगेगा, तो इसीलिए हम बाद में ऐड करेंगे। इन्हें पहले मिला लेते हैं अच्छे से। तो ये मिल चुके हैं। अब हम इसमें नमक डाल देते हैं स्वाद अनुसार। तो आधी छोटी चम्मच नमक लिए हैं। अब इसमें हम बाइंडिंग के लिए डाल रहे हैं तीन से चार चम्मच कॉर्नफ्लावर। तो यहाँ पे कॉर्नफ्लावर हमें पाँच से छः चम्मच लगा है, क्योंकि नमक जैसे ही मिलता है तो प्याज और पत्ता गोभी जो है वो पानी छोड़ देते हैं। तो हम इसमें बाइंडिंग के लिए कॉर्नफ्लावर का इस्तेमाल किए हैं। अगर आपके पास कॉर्नफ्लावर ना हो तो आप गेहूं का आटा ले लीजिएगा, चावल का आटा ले लीजिएगा, मैदा ले लीजिएगा, कोई चीज़ भी आप बाइंडिंग के लिए इसमें ऐड कर सकते हैं। तो हमें इसमें छः चम्मच के करीब कॉर्नफ्लावर लगा है। तो मिश्रण जो है वो परफेक्ट तैयार हो चुके हैं। तो चलिए tikki बना लेते हैं। तो tikki बनाने से पहले आप हाथ में थोड़ा सा तेल लगा लीजिएगा और फिर थोड़ा सा मिश्रण लीजिएगा और इस तरह से आप गोल करते हुए tikki अच्छा सा बना लीजिएगा। तो आप छोटा चाहे तो छोटा बना सकते हैं, बड़ा चाहे तो बड़ा भी बना सकते हैं। मीडियम साइज का tikki बनाए हैं और दो ठो आलू में दस से बारह tikki बन करके तैयार हो जाएंगे। तो दो tikki हम बना लिए हैं और जितने भी मिश्रण है सभी का tikki हम सेम तरह से ही बना करके तैयार कर लेते हैं। फिर हम इन्हें फ्राई करेंगे।
तो टिक्की बना करके हम तैयार कर लिए हैं, इन्हें साइड में रख देते हैं और एक तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पे हम इसे टिक्की को कोटिंग करेंगे सेवई में। तो यहाँ पे हम एक पैकेट के करीब सेवई लिए हैं और सेवई को पूरे अच्छे से क्रश कर लेते हैं। तो सेवई दो तीन तरह का आते हैं, तो जो पूरा महीन हो, पतला हो, वही सेवई का आप इस्तेमाल कीजिएगा तो कोटिंग अच्छे से हो पाएंगे। और एक ठो चाउमीन के जैसे मोटा मोटा आते हैं तो उसे आपको इस्तेमाल नहीं करना है, उससे उतना अच्छा से कोटिंग नहीं हो पाते हैं। तो इन्हें हम अच्छे से क्रश कर लिए हैं। तो सेवई ब्रेड क्रम्स के जैसे हो चुके हैं। तो हम यहाँ पे सेवई में कोटिंग कर रहे हैं। अगर आपके पास सेवई अवेलेबल ना हो घर में तो आप इसे ब्रेड क्रम्स से भी कोटिंग कर सकते हैं। तो एक ठो aloo tikki को हम कोटिंग कर लिए हैं और एक्स्ट्रा जो इसमें सेवई लगा हुआ था उसे झाड़ लीजिएगा। और सेम तरीका से ही हम सभी टिक्की को कोटिंग कर लेते हैं सेवई में। और आप चाहे तो इसे जल्दबाजी नहीं है तो 10 से 15 मिनट तक फ्रिज में भी आप रख सकते हैं और नहीं तो संग संग भी बना सकते हैं। और इस नाश्ता को आप बना करके पहले से भी रख सकते हैं, जब खाना हो तब आप फ्राई कर लीजिएगा। तो चलिए इन्हें फ्राई कर लेते हैं। तो यहाँ पे पैन गरम हो गया था, पैन में डाले हैं तेल और तेल को भी अच्छे से गर्म कर लीजिएगा। फिर इसमें टिक्की को ऐड कर दीजिएगा। तो यहाँ पे अभी एक मिनट तक हम गैस का फ्लेम हाई रखे हैं, पूरा धीमी पे नहीं रखेंगे, नहीं तो ये जो टिक्की है तेल ज़्यादा एब्जॉर्ब कर लेंगे। तो टिक्की को फ्राई करने के लिए हम गैस का फ्लेम मीडियम टू हाई रखेंगे तो अच्छे से ये फ्राई भी हो जाएंगे, crispy भी हो जाएंगे और तेल भी ज़्यादा एब्जॉर्ब नहीं करेंगे। तो इन्हें हम अच्छे से फ्राई कर लिए हैं और इन्हें फ्राई करने में आपको तीन से चार मिनट का टाइम लगेगा। अच्छे से फ्राई कर लीजिएगा crispy होने तक। तो देख सकते हैं साइड हम चेंज करके आपको दिखा रहे हैं, जो बहुत ही अच्छे से ये तल चुके हैं। तो इन्हें हम निकाल लेते हैं। तो एक साथ में हम चार ठो टिक्की को फ्राई किए हैं। अगर आपका पैन बड़ा हो तो आप ज़्यादा भी फ्राई कर सकते हैं। तो टिक्की बन करके तैयार हो चुके हैं और जो मिश्रण आलू का बचा हुआ है उसे भी हम सेम तरह से ही टिक्की बना करके तैयार करेंगे। तो ये रेसिपी आप सभी को कैसी लगी कमेंट में प्लीज़ हमें ज़रूर बताइएगा। और चैनल में पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सब्सक्राइब के साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा, आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे और आप लोग वीडियो देख पाएंगे। तो सेकेंड बैच भी हम फ्राई कर लिए हैं टिक्की अच्छे से और बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट इस तरह से टिक्की बन करके तैयार होते हैं। तो एक बार आप इन्हें ज़रूर ट्राई कीजिएगा। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ में। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। और कौन से फ्रेंड्स कहाँ से वीडियो देखते हैं प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइएगा।